नमस्ते नमस्ते दोस्तों, फार्मा स्कॉलर में मैं आपका स्वागत करता हूँ। BASIC CHEMISTRY के कंसेप्ट में एक्सप्रेसिंग कॉन्सेंट्रेशंस को हम लोग देखने, देख रहे हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग Mole fraction को स्टडी करने वाले हैं। तो कॉन्सेंट्रेशन को एक्सप्रेस करने के लिए इतने सारे आपके पास तरीके हैं जिसको हम लोग percentage by weight, percentage by volume, percentage weight by volume, mole fraction, parts per million, molarity, molality और नॉर्मेलिटी को देखने वाले हैं। इनमें से पहले तीन कॉन्सेप्ट को हमने ऑलरेडी स्टडी किया है, ऑलरेडी देखा है, तो उसका वीडियो आप वहाँ से देख लीजिए। और एक बात बता दूँ कि इन सभी कॉन्सेप्ट को समझने के लिए आपको मोल का कंसेप्ट बहुत ही अच्छा होना चाहिए। इसके लिए एक अलग सा 40 मिनट का वीडियो बनाया है, उसको भी आप लोग देख लीजिए ताकि ये सभी कॉन्सेप्ट आपके आसान हो जाएंगे। तो चलिए आज शुरू करते हैं आज के इस वीडियो में Mole fraction बहुत ही सिंपल तरीके से। तो एक एग्जाम्पल लेते हैं, एक फैमिली है जिस फैमिली में तीन लोग, तीन लोग हैं, तीन सदस्य हैं। तो मैं इन सदस्यों को दो भागों में डिवाइड कर रहा हूं। एक जो भाग है वह है मेल और दूसरा है फीमेल। तो इसमें मेल का Mole fraction कितना है और फीमेल का Mole fraction कितना है, इसको अगर समझते हैं आप लोग तो CHEMISTRY का Mole fraction बहुत ही आसान बन जाएगा। तो Mole fraction of male अगर मुझे देखना है तो मुझे करना क्या है, मुझे करना ये बहुत ही सिंपल बात है कि इसमें मेल कितने हैं। तो मुझे यहाँ पे दिख रहा है यहाँ पे दो मेल है और एक फीमेल है, और पूरे लोग कितने हैं तो पूरे लोग तीन हैं। तो मैं क्या करने वाला हूँ, मैं, आ, मेल की संख्या को ऊपर लिखने वाला हूँ और टोटल की संख्या को नीचे लिख, लिख रहा हूँ। तो मेल ऊपर दो है, डिवाइडेड बाय थ्री करूँगा, टोटल नंबर है, तो मुझे मिलेगा Mole fraction of male. अगर Mole fraction of female निकालना है तो मैं ऊपर करूँगा, यहाँ पे उसका आंसर zero point six six seven आएगा। ऊपर करूँगा एक, क्योंकि एक ही फीमेल है और पूरे सदस्य कितने हैं, तीन है, तो उसका आंसर आएगा ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री। अब यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि ज-, हम जब Mole fraction निकालते हैं तो उस Mole fraction का जो सम होता है, टोटल होता है, वो हमेशा एक होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं zero point six six seven plus zero point three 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 that is equal to one. तो इस चीज़ पे भी कई बार, अ, सामान्य सिंपल क्वेश्चन पूछते हैं। तो चलिए हम लोग CHEMISTRY में थोड़ा सा, अ, घुसते हैं। तो Mole fraction ये वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है as far as your theory और your competitive exam is concern. तो मान लो आपके पास एक कंप, अभी हम अगर इसको CHEMISTRY में पढ़ते हैं तो CHEMISTRY में solution को पढ़ते हैं, तो आपको पता है कि solution में हमेशा दो चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, एक होता है सोल्यूट और दूसरा होता है सॉल्वेंट। तो मान लो मेरे पास एक कंपोनेंट ए है, उसको मैं अभी सोल्यूट सॉल्वेंट नहीं बोल रहा हूँ, कंपोनेंट ही बोल रहा हूँ। सोल्यूट कब बोलना है, सॉल्वेंट कब बोलना है, उसका वीडियो भी हमने ऑलरेडी बनाया। तो कंपोनेंट ए है जिसके तीन मोल है, मैं मेरे पास कंपोनेंट बी है जिसके दो मोल, एक मोल है। मतलब पहला जिसके ज़्यादा मोल होते हैं वो होता है सॉल्वेंट और जिसके कम मोल होते हैं वो होता है सोल्यूट। तो मेरे पास A is a solvent and B is a solute. मैं इसका बना रहा हूं एक solution, तो ये मेरा बना solution. तो मुझे जानना है कि इसमें टोटल मोल कितने बन गए, तो मैं टोटल मोल बोलूँगा इसमें चार बने हैं। So total number of moles are four. अभी मुझे देखना है कि इसका mole fraction कितना है, तो mole fraction जानने के लिए मैं करने वाला बहुत ही सिंपल चीज़ हूँ। जैसे यहाँ पे आ, मैं मेरे एक कंपोनेंट के कितने मोल्स हैं डिवाइडेड बाय टोटल मोल्स को करने वाला हूँ, तो इसका आंसर आएगा थ्री डिवाइडेड बाय फोर। मैं mole fraction of B बोलूँगा तो उसका ऊपर एक ही आएगा और नीचे चार आएगा, so that will be one divided by four. तो ये बहुत ही सिंपल तरीके से हमने उसको mole fraction निकाला है। इसकी आप टोटल करेंगे दोनों की तो that will be equal to one. तो अब मैं फार्मूला देखता हूँ, बहुत ही सिंपल तरीके से उसको फार्मूला बनाने। तो फार्मूला में क्या होना चाहिए, फार्मूला में ऊपर क्या होना चाहिए, ऊपर मेरे कंपोनेंट के मोल्स कितने हैं डिवाइडेड बाय क्या करने वाला हूं मैं, total number of mole, total number of moles. तो ये बहुत ही इजी, बहुत ही सिंपल फार्मूला बनता है। जैसे mole fraction of A निकालता हूं मैं, तो number of moles of A divided by क्या करने वाला हूं, divide by total number of moles, मतलब ही number of moles of A plus number of moles of B करूंगा। तो इसको हम लोग जनरली हम लोग mole fraction को आ, काई इस सिंबल से डिनोट करते हैं, आप जिसको एक्स भी बोल सकते हैं। ओके, तो मुझे mole fraction of A निकालना है, तो मैं ऊपर क्या लिखूंगा, number of moles of A divided by number of moles of A plus number of moles of B, that is N A is number of moles of A. मुझे कंपोनेंट बी के नंबर ऑफ mole fraction निकालना है, तो मैं ऊपर क्या कर रहा हूँ, मैं ऊपर सिर्फ एन बी ले लूँगा। तो ये बहुत ही सिंपल तरीका हो गया। वेरी इंपॉर्टेंट थिंग आपको इस वीडियो में ध्यान में रखना है कि mole fraction of all components is always unity और वन। मतलब हम, मेरे पास अगर चार कंपोनेंट है तो चार कंपोनेंट का mole fraction मेरा एक आएगा, दो कंपोनेंट है तो उनका भी mole fraction टोटल एक आएगा, तीन कंपोनेंट है उसका भी Mole fraction एक ही आएगा। तो इस चीज़ को आपको हमेशा ध्यान में रखना है। तो इस केस में मेरे पास दो कंपोनेंट है, तो मैं इस तरह बोलूँगा कि X A plus X B is equal to one. कभी-कभी बहुत ही, अ, सिंपल क्वेश्चन पूछते हैं कि वो एग्जाम में आपको देते हैं कि एक्स ए की वैल्यू, अ, 0.75 है तो, अ, Mole fraction of बी कितना होगा, तो बहुत ही सिंपल होगा, that will be 0.25। So, uh, will move to the example. Example के तरीके से हम, uh, सम-, समझते हैं। Uh, will take very first example, very important example, uh, कि आपके पास एक NaOH solution है और कैसे बनाया हम लोगों ने, उसको बनाया है 20 ग्राम NaOH लिया है 36 ग्राम Water में, तो इसके आपको Mole fraction निकालना है। तो Mole fraction निकालने के लिए आपको निकालना पड़ता है पहले नंबर ऑफ मोल्स। मैंने ऑलरेडी बताया कि उसका एक सेपरेटली वीडियो बनाया है, उसको भी आप देख लीजिए ताकि आप इजीली Mole fraction कर पाओगे। Mole fraction करने के लिए नंबर, मो-, नंबर ऑफ मोल्स निकालना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ईजी है। तो Mole fraction हमें निकालने हैं NaOH के और Water के। तो ये Mole fraction निकालने के लिए हमें पहले क्या करना पड़ेगा, पहले हमें ये फार्मूला देखना पड़ेगा कि फार्मूला क्या है। तो Mole fraction of A निकालना है तो N A divided by N A plus N B. तो पहले मुझे नंबर ऑफ मोल्स निकालने पड़ेंगे। नंबर ऑफ मोल्स निकालने के लिए फार्मूला कौन सा है आपका, वही फार्मूला हमने ऑलरेडी उस वीडियो में देखा है, given mass of substance divided by gram molecular mass. तो मास कितना दिया है, अगर आप NaOH की बात करते हैं तो ऊपर मास दिया है, कितना मास दिया है, 20 ग्राम मास दिया है, और, आ, उसका मोलर मास भी नीचे दिया है, कितना दिया है, 40 दिया है। तो 20 divided by 40 that will be 0.25 moles. तो NaOH के Na की वैल्यू मिल गई, वो मैं बोलूँगा कितनी है, वो बोलूँगा 0.5। अभी मुझे Water निकालना है, तो Water का मास कितना दिया है, 36 ग्राम दिया है, मोलर मा-, मोलर वेट कितना है उसका, 18 है, तो ये आएगा 2 मोल्स। मतलब मेरे पास 0.5 मोल्स NaOH के हैं और 2 मोल्स Water के। तो अब मेरे लिए बहुत ही इजी बन जाएगा नंबर ऑफ मोल्स को निकालना। तो मैं पहले निकालता हूँ number of moles of NaOH। तो number of moles of NaOH is equal to mole fraction of NaOH is equal to number of moles of NaOH plus total number of moles. तो ऊपर जिसका Mole fraction निकालना है उसको ऊपर लेना है। जैसे यहाँ पे मैं, आ, Water का Mole fraction निकालता हूँ तो number of moles of Water मैंने ऊपर लिया है और नीचे मैंने टोटल लिया है। तो ये बहुत ही आसान है। तो चलिए करते हैं हम लोग, आ, 0.5 प्लस 0.5 प्लस 2, ओके। तो इसको हम लोग, आ, 0.5, आ, डिवाइडेड बाय 2.5 और उसका आंसर आएगा आपका, आ, 0.2।
मतलब हमारे पास पॉइंट टू Mole fraction है NaOH के। अब आप, आपको अगर आगे बढ़ना नहीं है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम को सॉल्व कर रहे हैं तो सीधा बोल दो यहाँ के पॉइंट टू है, मतलब उधर कितने होना चाहिए Water के मोल्स, वो पॉइंट एट होना चाहिए, क्योंकि दोनों का एडिशन कितना आता है, दोनों का एडिशन एक आता है। तो चलिए देखते हैं हम लोग, जैसे यहाँ पे ऊपर कितना आना चाहिए, ऊपर टू आना चाहिए, पानी के मोल कितने, पानी के मोल दो है और टोटल मोल कितने हैं, ढाई है, टू पॉइंट फाइव, तो कितना आएगा ये two divided by two point five. इसको आप सॉल्व करोगे तो उसका आंसर आएगा जीरो पॉइंट एट। तो इन दोनों की टोटल कितनी हो रही है, इन दोनों की टोटल होती है वन, इसको भूलना नहीं है। चलिए और एक एग्जांपल देख लेते हैं ताकि आपका कॉन्सेप्ट बहुत ही सिंपल तरीके से क्लियर होगा। आ, एक और एग्जांपल लेते हैं हम लोग। यहाँ पे हमने क्या किया, यहाँ पे हमने इथिल अल्कोहल का solution लिया है और उसका कॉन्सेंट्रेशन दिया है that is 46 percent in water. अभी इतना ही दिया है और आ, बोलता है कि find mole fraction of ethyl alcohol and water. तो पानी का और अल्कोहल का आपको Mole fraction निकालना है। मॉलिक्यूलर वेट दोनों के दे रखे दे रखे हैं। फार्मूला क्या है, फार्मूला ये है, Mole fraction of A निकालना है मतलब अल्कोहल का निकालना है तो आपको अल्कोहल के नंबर ऑफ मोल्स चाहिए और Water के भी नंबर ऑफ मोल्स चाहिए। तो नंबर ऑफ मोल्स का फार्मूला अगेन आपका वही है, मास आपको दिया रहता है और आपको क्या करना है, डिवाइड करना है। किससे डिवाइड करना है, ग्राम मॉलिक्यूलर मास से आपको उसको डिवाइड करना है। तो चलिए अभी प्रॉब्लम यहाँ पे इस तरह का है कि इथिल अल्कोहल का आपको परसेंट में मास दिया है, मतलब गिवन मास जो है वो 46 बोला है, परसेंट बोला इन Water. तो इसका बहुत ही सिंपल मतलब है कि आपके पास 46 ग्राम क्या है, 46 ग्राम आपके पास अल्कोहल है और उसने क्या, उसमें आ, उन दोनों का जो मास बना है वो बना है 100 ग्राम, परसेंट मतलब into hundred gram of water, मतलब दोनों का मिलकर कितना बना है 100। तो यहाँ पे अगर आप उसको इजीली देखेंगे तो बोलेंगे कि 46 ग्राम कौन है, इथिल अल्कोहल, और रिमेनिंग कौन है, रिमेनिंग आपके पास Water है। वो कितना बनेगा, वो बनेगा 54 ग्राम। तो दोनों की एडिशन जो है, दोनों की एडिशन 100 आना चाहिए, that is simple thing. तो इसको भी हम लोग बहुत इजीली कर लेंगे। तो number of moles of alcohol, number of moles निकालना है तो उसका मास दिया है और गिवन मास भी दिया है 46, तो 46 divide by 46 that will be equal to one mole, मतलब आपके पास पानी का एक मोल है। नंबर ऑफ मोल्स हम निकालते हैं Water के, तो 54, 54 डिवाइडेड बाय 18, 54 फिर से ध्यान में रखिए, 54 कहाँ से आया, परसेंट में बोला है, थोड़ा सा क्वेश्चन को घुमा के पूछा है, डायरेक्टली उसका वेट नहीं दिया आपको, पानी का वेट कितना है। यहाँ पे उसने बोला कि 46 परसेंट बोला है, तो 46 अल्कोहल है और रिमेनिंग अप टू 100 कौन है आपका, पानी है। तो उसका निकाल लेंगे तो ये आएगा आपका थ्री मोल्स। तो आपके पास नंबर ऑफ एन ए की वैल्यू मिल गई और एन ए एन बी की वैल्यू भी मिल गई, दोनों की मिला के वैल्यू होती है फोर, मतलब डिवाइडेड बाय आपका आने वाला यहाँ पे फोर। तो अल्कोहल के निकालते हैं, तो अल्कोहल को निकालने के लिए अल्कोहल के number of moles divided by total number of moles को करना है। तो वाटर के निकालने के लिए ऊपर वाटर का नंबर ऑफ मोल्स लेना है, नीचे टोटल नंबर ऑफ मोल्स लेना है। तो पानी के अल्कोहल के मोल्स वन है और नीचे टोटल फोर है, तो one divided by four that is equal to zero point twenty five. पानी की बात करते हैं, थ्री डिवाइडेड बाय फोर आएगा, okay, and that is equal to zero point seventy five. आप कभी-कभी बिना देखे इसको कर सकते हैं क्योंकि उसकी टोटल दोनों की मिला के एक आती है। So that is very simple thing. So thank you for watching this video till the end. And अगर आपको सही में लगता है कि ये आपके लिए यूज़फुल वीडियो है, यूज़फुल चैनल है, तो आप उसको सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट करना बिल्कुल ना भूलेंगे। Okay, so thank you, thank you for watching this video. Again मैं अगला वीडियो जो बनाने वाला हूँ वो, अ, आगे वाले कंसेप्ट के ऊपर है। नॉर्मेलिटी का आएगा, मोलालिटी, मोलालिटी का आएगा, मोलारिटी का आएगा, वो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग और बहुत ही सिंपल तरीके से हम उसको समझाएंगे, तो उसको भी देखने के लिए, अ, भूलना नहीं है।